वाई नमस्ते शेकार असलाम वालेकूं अमीद कोते हो खेरेश से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे मैंने कई बार सुना है कि कई लोग बोलते हैं कि जो मुस्लिम्स हैं उनका जन्नत जाना तो वह 100% गारंटिड है उन्होंने कुछ भी काम किये हों अच्छे बुरे जो भी हो बट यह फोर्शूर है कि वह जन्नत जायेंगे जायेंगे इनिशिली हो सकता है कि उन्हें कुछ पणिश्मेंट मिले वह जन्नत जाएंगे बट्टे जो नोन मुसलिम्स हैं वह जन्नत नहीं जाएंगे तो यह बहुत अजीब लगता है कि यह बहुत अजीब सा लगता है सुनने में भी और मतलब अगर यह बत किसी को भी बोलो तो लोग हसते हैं सुनके कि यह क्या लॉजिक हुआ तो आज की जब मेरी वीडियो है वो एंजीनेर मुहमद अली मिर्जा साहब का एक ब्यान है जिसमें उन्होंने बताया है कि क्या नोन मुसलिम काफिर भी जन्नत में जाएंगे तो इस दुरान में क्या मैंशन किया गया है कि नोन मुसलिम जाएंगे जन्नत में यह नहीं जाएंगे वैसे तो चलो मदब हम यह उश्वास करते हैं कि अच्छे काम करेंगे तो जन्नत जरूर जाएंगे चाहें हिंदू है यह मुस्लिम लेकिन आज इस वीडियो को देखते हैं औ अली मिज्जा साब का इसके बारे में क्या कहना है सो लेस्टार दा वीडियो अली मिज्जा स्वाल है कि अगर कोई गयर मुस्लिम दीन पिट तहकीक के दुरान मर जाए और वो इसलाम तक ना पहुँच पाए तो ऐसे आदमी के साथ आल्ला क्यामत के दिन क्या मामला फर्माएगा हुए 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 है हुए یہ तो अल्ला ही जाने ठाए हमारी तो खौハハश है कि कोई भी इंसां दोज़ख में ना जाए हम तो एक बिल्ली को दोज़ख में गेरतावर परदाश नहीं कर सकोएं लेकिं दूसी तरफ ये भी एक रियलिटी है कि इनलाह ला याख्फिरु यूश्र कभी वा याख्फुर मादू दून जालिकली मैं यूश्र लाव शिर्क को कभी माफ नहीं करेगा इसके लावा हर गुना माफ करतेगा जिसके लिए चाहिए अगर कोई शक्स मुवाहिद है एक अल्ला का मानने वाला है नबी लिएस्लाम की दावत उस तक पहुँची नहीं तो सिर्फ तवहीद पर इमान भी उसके लिए काफी है क्योंकि सही मुस्लिम एदीस है जिसने मेरे बारे में सुन लिया कि मैं अल्ला का पिगंबर हूँ चाहे वो एले किताब में से हुआ यहूदी यहिसाई आपने वगयादा नाम लिया यहूदी और नसरानी और मुझे पर इमान ना लाया तो वो दोजख में जाएगा लेकिन जाहरे इसमें इंपलाइड है कि उस तक नबी लिस्ताम का सही तारुफ पहुंचाओ अगर हम जैसे मुसल्मानों से तारुफ पहुंच रहा है तो वो बड़ा नेगिटिव तारुफ ही पहुंच रहा है अब अल्ला तरह फैस्टा करेगा किसी को क्या गिवन सिर्कम्स्टांसिस दिये गए थे उसमें बेतर परफॉर्फॉर्म क्या कर सकता था बाकी जो सुरह बकरा की आएद नमबर सिक्स्टी टू से लोग प्ली लेते हैं ना उसमें मेरे यूट्यूब पे क्लिप बे है क्या यहूदी और इसाई भी जिन्नत में जाएंगे बास जो लोग है वो उसको दूसी तरफ ले जाते हैं वो भी बात बिल्कुल गलत करते हैं लेकिन उसमें एक पॉर्शन जो है वो वाकई एक इंपॉर्टन्ट है वो फैंकने वाला नहीं है कि उसको इस तरह चीपली इगनोर कर दिये जाए इननल्दीन आमनू वल्ल्दीन हादू सुरह बकरायद नमबर 62 बेशक जो लोग एमान लाए या यहूदी हैं वन नसारा और नसारा यान इसाई वसाबिईन और साभी इवरेहिम आस्लाम के दीन के मानने वाले इसमरा सतारा प्रस्थनी है उसके लिए ना कियामत में कुई खौफ होगा ना कुई खाम इसमें इमान बिर रसालत का जिकर नहीं लेकिन मान बिर रसालत का जिकर सुरह बकरा के शुरूर में हो चुका है क्योंकि यहूदियों से खताब है कि तुम सबसे पहले इस नभी के मुनकर बन रहो लेकिन एबसुलूटली भी अगर इसको देखा जाए या उसका जमाना नभी रसालम से पहले का है और वो अपने वक्त के पेगंबर को या अगर पेगंबर की दावद नहीं पहुची जिसना कि हज़रत लुकमान अले इसलाम है हज़र लुकमान अले इसलाम तक पेगंबर की दावद नहीं पहुची भी वो गैरे नभी थे वैसे इस्राइली रवायतों मिलता है कि अजर दाउद के वो सहाबी थे लेकिन सहाबी होते तो उनकी जो वसीतें कुरान में आई हैं उसमें इमान बे रिसालत का भी जिकर होता अजर लुकमान की नसीतों में मेरा डिटेल लेक्चर है इतनी उन्हें नसीतें की हैं तोहीद के ओपर की है माबाफ से उसने सुरूग पे की बाकी लेकिन उन्हें पेगंबर का तो जिकर नहीं किया अगर एक बंदा अल्ला का दाई हो तो वह पेगंबर की तरह एमान लाता है खुद नबी लिस्लाम क्या कह रहे है सबसे पहले रसूल उन्हाँ लेकि आए हैं जो उनकी तरह नाजल हुए है और एमान वाले भी अमान लेकि आए हैं और आगे सारा फरिष्ट और किताबों पर ये सारी चीज़े तो मुहम्मण बिन अब्दॉल्ह सबसे पहले خود محمد الرسول اللہ پہ ایمان لے کے آئے ठीक है और उसके बाद सहाब एकराम भी लेके है तो ये वाजिब नभी पे ایمان लाना तो फर्द है लेकिन अज़र लुक्मान के कहीं जिकर नहीं मिलता हूँ उन्हें किसी वो लगता ही है कि वो यानि अत्तकीर भी आला इल्ला फिजिकल फिनॉमिन आफ नेजर को अब्सर्ब करके अल्ला तक पहुँच चुके थे किस काइनात को किसी ने पैदा किया है किसी मकसद के लिए तुम चिटानों में छुपके भी वो गुना करो किमल दिन वो ले आएगा तुमारे सामदे कितने प्यारे लफाज है पहली दिसीद क्या है याब उने ये ला तुश्रिक बिल्ला इनने शिर्क जुल्म उना अधीम ए बेटे देखना शिर्क ना करना शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है वहना साथ रसालत का जिकर करते तो इससे यही लगता है कि अगर कोई शख्स गिवन सरक्कम्स्टांसिस में खुदा और आखरत को मान ले और उस तक पेगंबर का पेगाम ना पहुँचा हो या टेमपर्ड फॉम में फिर वो अल्ला पे छोड़ना चाही है और मैं आपको बताओं बड़े-बड़े मवहिदीन मुजूद है गहर मुस्लमों में भी और बाज वकात तो उनकी खुदा के साथ ऐसी कमिट्मेंट है वो मुस्लमानों में में नज़न गया एक बंदा क्रिस्चन था जिन नाम उसका जेन से उतर गया यॉरप में है उसने अपने बारे में यह निए उसकी बायोग्राफी उसने खुद भी लिखी बड़ी जबर्दस बात उसने लिखी मैंने उसकी वो पड़ी है यह यकीन करें बंदे के आंसू नहीं रुखते है है क्रिस्चन वो कहता है के मेरी उमर सैवेंटी प्लास हो चुकी है और मुझे डाप्टरों ने बलड कैंसर डिएगनोज कर दी है और मैं उस दिन से खुश हूँ कहता है मैंने यह भी देखा है मेरे साथ कितने मेरे लोग एक एक करके फूट होगे और मेरे दोस्तों को जब कभी कोई बिमारी का बता चलता था कि तुम्हारी जिन्दगी के इतने दिन रह गया है तो वो लगता था उत्रे दिनों से पहले ही मर जाएगा गम से क्योंकि उसने दुनिया की जिन्दगी को सब कुछ समझा माता कहता है जिस दिन से मुझे पता चला है न तो मैं तो बिताब हु मरने के लिए कहता है इसलिए के मेरी उमर उस वक्त पांट साल थी जब मैंने पहली दफ़ा ये चीज सुनी थी के मुझे किसी ने पैदा किया है और उस गार्ड की डिमांड है के मैं हफते में एक दिन संडे का दिन उसको दूँ और कहता है आज मेरी उमर सतर साल हो चुकी है मेरी जिन्दगी में कोई एक संडे भी ऐसा नहीं आया मैंने दुनिये जान की अपनी रुटीने चोड़ के संडे के दिन मैंने पूरा दिन गौड को दिया अल्ला के लिए मैंने कभी इस पर कंप्रॉमाइज नहीं किया बड़े से बड़े मामलाद भी था तो कहते हैं मुझे उमीद है कि जिस गौड के लिए मैंने इतनी commitment के साथ जिन्दगी गुजा रही है और मैंने उसके उपर किसी को compromise नहीं किया वो मुझे रुस्वान नहीं करेगा तो क्या हमारे मुसल्मान भी ये दावा कर सकते हैं कितने मुसल्मान जो के जी हमने जब से सुना है कि पांच वक्त की नमादें जरूरी हैं मेरी जिन्दगी के भी नमाद नहीं को चूटी है ऐसे लोग जो खुदा के साथ commitment रखने वाले लोग हैं उनको given circumstances में जितना अल्ला का तारुफ हुआ नबी लिस्ताम का पेगाम भी पहुँचा तो tempered form में वो अल्ला ताला उसका मामला करेगा और अल्ला ताला के ओपर किसी की धोंसनी है जेन में रखिएगा बुखारी और मुस्लिब दोनों में अधीस है नबी लिस्ताम फर्माते हैं तो मेरी एक मसियत है जब मैं मर जाऊं मेरी लाश के टुकड़े टुकड़े करके उसको आग लगाना और उसकी राक को हवाओं में और पानियों में और खेतों में बखेर देना लाइन गदर ल्लाहु अलिया अगर अल्ला ताला ने मुझ पे पा लिए तो मुझे ऐसा अजाब देगा कि किसी को नहीं दिया होगा याँ वो समयता था मैं खुदा के लिए वो क्मिट्मेट की जिन्गी नहीं गुजार सका यह दीस बुखारी मुस्लिम दोनों में हैं मिशकाद में दूसी जिल्ब में लगी रहमत के बियान में आपको मिलेगी नबील इसनाव फर्माते हैं जब वो फौत हो गया उसके पिछलों ने यही कुछ किया तो अल्ला तरह ने हवाओं को पानियों को हुकम दिया कि उसकी राक्स मेटो राक्स मेटी गई अल्ला ने उससे जिनना कर लिया आल्ला ने का आवई जिस चीज से भाग रा था गोई थी सामने आगी यह तूने क्यों किया तूने का या ना ना मैं तुसे बड़ा डरता था मैं उससे नगी जिन्दधी नहीं गुजा सका आल्ला ने कर् eu मैं तेरा ये यकीन था कि तुझे कोई पूछेगा बस इतनी बात है कहां या ला था और मैं ये समझता था कि इस तरह अगर मेरी राक यानि के बखेर दी जाएगी मुझे जिन्दा नहीं कर पाएगा हाला कि ये गीदा कुफर है लेकिन ये कुफर जुजवी है कुली नहीं है कुली कुफर यह है कि कोई शख कहे कि मुढदे को लाँ जिन्दा नहीं कर सकता इसलिए मैं कहता हूँ ये मुसल्मानों में जो जुजवी शिर्क आया है वे न थोड़ा आतो अला रखा करें जब तक कोई Allah को Allah और मुहम्मद को अबदॉल्ला मान रह न अगर चोटे मोटे उसमे शिर्क आईवे न थोड़ा सा आतोला रहे आप आतोला रहें Allah का मामला उसका मामला उसको समझाएं जरूर उसके शिर्क जुजवी है कुली नहीं है तो या या ला इसलिए तो मैंने का था ला इन गदर अल्हा अगर अगर अल्हा ने मेरे पर गुद्रत पा ली तो मैं तुसे डर गया था तो आल्ला पर मैं तुझे बख्श दी गा अल्ला को तो कोई नी पूछ सकता हम बिल्कुल दीन के कनारे कनारे चल रहे होते हैं मुनाफकीन की तरह क्या हम अपने दुन्यावी मामलाद में भी कनारे कनारे चलते हैं या फ्रंट से लीड कर रहे होते हैं आँ मसले में बढ़ चड़के दीन की बात आ रही है नारी खोती मर जान दी है यह वो गाम की बारी है तो साथी गदा मर गया है और कोई और इसमें हमारे साथ कोमदर्दी भी नहीं करता आप मैं अक्सर कहता हूं कि आप दिन के वक्त अपने मोटर बाइक की हेडलाइन आउन करके न एक किलो मिटर भी सफ़र नहीं कर सकते आपको रास्ते में किई बंदे ऐसे ऐसे इशारा करेंगे लेकिन आप एक मस्जिद में पचास साल तक बगहर सुनत के तरीके के नमाज पढ़ते रहे कोई भी आपको ऐसे ऐसे नहीं करेगा क्योंकि वो आपके शर्च से डरेगा आप भी मुझनिम हैं और वो इसलिए मुझनिम है कि उसको चाहिए कि वो देखे मुझे बताए आपके सामने एक नबीना शक्स है और वो एक गड़ में गिरने वाला है तो आप चीख में मार देंगे एक बार और वो नबीना भी आपकी चीख को बूल के के का शुकर इसने बचा लिया लेकि दीन के मामले में आप किसी को प्यार से, महबबत से, किसी तरीके से भी समझाने की कोशिश करे तो वो आगे से आपको दुश्मन समझता है लेकि दुनिया भी मन्फियत में नहीं समझता कहता है मिरबानी सर, बड़ी मिरबानी दीन के मामले में और दीन का यह आल है कि सबसे आखरी प्राड़टी पे है बच्चा भी स्कूल में दाहत कराने दस बंदों से मश्वरा होता है और दीन यह है कि जिस आप फिरके की महले की मस्चिद में पैदा हुए आपका वोई फिरका है तोटल यह आपकी तहकी तहकी है में जो पिछले दूनों जो वीडियो एक चौटी चड़ी थी जिन्दगी बदलने वाली गुफतगू उसमें यही तो प्रोनर होगा है इदर तो पीके वाला ही मामला चल रहा है तहकी का मतलब यह समझते हैं कि अच्छा आप मैंने तहकी यह करनी है क्योंके मेरे महले की मस्चिद ब्रेलवियों की है तो ब्रेलवी कौन होता है जिसको यह यह काम करने चाहिए वो इस तरफ नहीं जाएगा कि मैं इसलाम को देखो वो ब्रेलवी द्योबंदी अलदीश शीयत की तरफ जाएगा या आपने देखा कितना फरक है कोई बंदा के जी मैं तहकी करके मुसल्मान हूँ जितने ब्रेलवी द्योबंदी अलदीश बैठे में वो इसलिए कि उनके बाप दादा थे या उन्हें महले को वो मस्जद लगती थी तो सर मेरे एक मासूमाना सर सवाल है कि अगर आपके महले में कादियानी की अबादतगा लगती होती या आपके अबबाजी कादियानी होते तो आप माशाला बहुत तहकी करके मुसल्मान हो जाते कादियानी होते और दूसी तरह हाल यह है कि जाहिल से जाहिल आदमी मी मेरे जासा कपड़ा खरीदने जाये ना कपड़े को ऐसे करके दूरूर देखता है लेकिन दीन के किसी अमल को ऐसे करके नि предлаг नहीं को देखता कि या नमाज यारे को नहीं पता कि कोई स्थरा नमाज पड़े को में चेकी करिओँ या नमाज किस तरीके पर और कोई इतrा लंबा काम मैं नहीं है एक मसले को चेक करेंगे زیادہ एक या दो दिल लग जाएंगे चुल एक अफ़ता लग जाएगा सीरियस लें लें लगा कोशिश करें तो इंशालला हाक तक पुछ आएगा तो बाकी ये लगा के फैसल असा आखरत के मामले में मैं डरता हूँ यकीन करें कि खुदा बड़ा बेनियास है हमें तो अपनी आखरत की फिकर रसीदी सी बात है हम तो कहते हैं लग ताला हमारी गलतियों से दरगुजर फरमाए चैश है कि हम लोगों के बारे में फैसला करें मैं तो अपने बत्तरीन दुश्मनों के बारे में भी कतन ये जुरत ना करूं कि मैं उनकी आखरत का फैसला करता हूँ आट अट अट आल आप देखें मैं यजीद के बारे में में बड़ा सफ तरवया रखता हूँ लेकिन कभी आप नहीं सुनेगे कि मैंने उसको काओ कि वह जहनुमी है आखरत का फैसला अट अट आखरत का फैसला का फैसला का फैसला करें तो सिर्फ जो दुड़ी शरीमे मुकदमा पेश करके आपने नहीं जीतना अट अट आल ने सिर्फ शवाहित की बन्याद पर फैसला नहीं करना गिवन सरकमस्टांसिस भी देखना है मैं इसकी छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ आप भी इसको मानेंगे मुझे बताएं एक सेस्थ खाना काबा शरीफ से दो किलो मिटर के फासले पे उसकी कोठी है और उसका मक्य में करोडों का बिजनस है उसके पास तीन चार एर करिडिशन गारी है और वो एर क्रिशन गारी में बैट के सारी नमाजें आके हरम शरीफ में पढ़ता है काम जो और कोई नहीं एक लाख नमाज का सवाब या एक अजार नमाजों का सवाब या दस अजार नमाजों का सवाब ले रहे और एक सक्स पाकिस्तान में है और उसका हाली है कि वो जून जुलाई की तपती दुपैर में रोड के उपर लुक डालने की उसकी जमेदारी है और इसी से जो थोड़ी सी मजदूरी उसे मिलनी है उसने जाके बाल बच्चों का रिजग खरीब ले जोर की नमाज का टाइम होता है मस्चिद वहाँ से दूर है उसके बास सवारी भी नहीं है पैदल जा नहीं सकता क्योंकि पीछे से नोक्री से नकाल दिया जाएगा वो अपना गंदा सा परना वहीं जमीन पे डालता है कि विला रुख और क्रीब किसी तूटी से किसी पानी के नल से या किसी चश्मे से अगर इसलामबाद में मैंने देखा है लोगों को ऐसे खुसन पठानों को ग्रीन बेल्ट में नमाज पढ़ रहे होते हैं और वहाँ पे बगएर जमाद की वो कि बलारुख खड़े होके नमाज पढ़ लेता है आप ये कहेंगे कि उसको एक लाख जर्बे 27 जमाते 27 लाख नमाजों का सवाब मिल रहा है और इस बिचारे को एक नमाज की सवाब मिल रहा है मैथमेटिकली तो आपकी एक्वेशन ठीक है लेकिन अल्ला ने तो गिवन सरक्मस्टांसिश भी देखने है यही वज़ा है कि नेकियां तोली जाएंगी गिनी नी जाएंगी गिनने में आए तो सौदिया वाला पार्क और तोलने पे आए तो इसकी एक नमाज उसकी 27 लाख नमाजों पे बबारी हो जाएगी जी सर एक एक रुपे के हजार नोट पढ़े हो और दूसी तरह पांच हजार का एक नोट पढ़ा हुआ हो तो वर्थ किसकी ज़्याद है एक नोट की यह हजार उसका मकावला नहीं कर रहे है क्यों? उसकी वर्थ से ज़्याद है अल्ला ने सरकम्स्टांसिज में देखना है एक मल्टी नेशनल में जाब करने वाला बंदा एर किर्डिशन कमरे से उठके अटेश बाथरूम में वुजू करके बिल्कुल करीबी एक एर किर्डिशन में जाके नमाज जमाज से न पढ़े और अपने दफ्तर में मसल्ला डालके दो मिंड में फारिग हो जाए उसकी जमाद माफ हो जाएगी? उसकी तो माफ हो सकती है जो रोड के किनारे ये कर रहे है क्योंकि उस बिचारे के गिवन सरकम्स्टांसिस है तो इसलिए सर आखरत के फैसले ना किया करें डर जाएं जितना आपको अल्ला का खौफ होगा ना आप आखरत के बारे में डरेंगे हकीकत बात है और पॉजिटिव रहे मेरी वाइफ का मेरे सा जगड़ाई ही रहता है मैं बहुत नेगिटिव चीज़ें में लोग ये बज़र्ब करके ना जब मुझे बिलकुल नजर आ रहता है शवायत की बनियात के उपर भी मैं दरगुजर करता है तो आज भी मुझे सुबह कह रहती एसे क्यों होता है मैंने का भुसा मुझे तुमसे ज़्यादा आता है मुझे तब ये ज़्यादा तेज है क्या उत्री तेज तो नहीं होगी जितनी वाइफ की ये वो ज़्यादा ही तेज है लेकि मुझे तब ये बहुत तेज है लेकिन मैं जब यह सोचता हूँ कि यार इसको जो अलातों वाकियात दिये थे अगर मुझे दिये होते शायद मैं इससे भी बुरा आदमी होता तो हो सकता है यार उसको अलाती ऐसे मिले हो सास भी कभी बहू थी एक बहू अपनी सास के बारे में उस वक्त बात कर सकती है जब वो सास बनके अच्छा परफ़ाम करे और फिर अपनी बायोग्राफी लिखे कि हाँ जी मेरी सास तो ये थी और मैं ये आईडियल सास थाबित हुई हूँ आईडियल सास की क्वालिटीस मतारी होती है जब उस पे वो अलातों वाकियात आते हैं तो वो से उससे भी वर्स परफ़ाम कर रही हो और ये देखा है इस युकार जाता है ना खुदा गंजे को नाखुन ना दे तो शुकर करें कि आप गंजे हैं और आपको नाखुन नहीं मिले वे अगर आपको नाखुन मिले होते हैं तो आप ज्यादा अपना रुकसान कर ले दे इसलिए पॉजिटिव रखें पॉजिटिव एटिचूड रखें इसका फाइदा यू होगा कि War Eric आप अच्छी जिद्री उजारेंगे और आपक बारे में किसी के बारे में आपके दिल में मैल नहीं आएगा मेरा इदर जितना वीडियों मैं घुस्फा होता क्यों किसी से नफृत कर रहा हूँ मैं कहा रहा हूँ इसकी वर्यासे इतने अजारों लोग का बेड़ा गरक हो रहा है तो मैं पूरे पैशन से वियान करता हूँ वरना जो लोग जिनके खिलाब मैंने कलिफ रहे हैं वो भी मेरे सामने आज़े मैं उनके भी आज़ चूम लेता हूँ तो मुनाफकत नहीं कर रहा होता हूँ इल्मी अफिलाफ अपनी जगा है और किसी की उमन डिगनिटी में रिस्पेक्ट अपनी जगा है पॉजिटिव रहे हैं बाजका तसर कार जाती है देखे न सरात आपको नजर आ रहे हैं तफदीली आ नहीं कि आ जाती तफदीली ठंडा करके खाया तो मिर्दा साब का कहना यह है कि मतलब अल्ला पर और नभी पर इमान लाना बहुत जरूरी है उसके बाद ही इंसान जन्नत जा सकता है जिसे अब हर इंसान को यह सी तो नहीं पता होते क्योंकि जो भी इंसान होता है वो अपने ही spiritual book को अपने ही holy book को पढ़ता है और उसी को अमल में लेकर आता है उन्हीं को फोलो करते हैं तो क्रोडों लोग हैं इस दुनिया में जिनको नहीं बताई है चीज कि मतलब अल्ला का यह message है कि अगर आप इमान लेकर आओगे उसके बाद ही आप जन्नत जाओगे विकर mostly अगर किसे भी बात करो तो इंसान यह पिज़ा जाएगा लेकिन यहीं चीज सिर्फ इसलाम में ही mention है कि कुरान में mention है कि अगर आप इमान लेकर आते हो उसके बाद ही आप जिवल होगे जन्नत में जाने के लिए तो जिन लोगों को पता ही नहीं है वो क्या करेंगे इसका मतलब वो सारे लोग क्या दोजक में च देकर आता है लिख नियाएं तो ब्लोगों दो जाएंगे जन्नत में झाने के लिए और जैसे इस पे आपने सिख हैं in the same way Hindu, इसाई, जियोस जो भी है सब लोग वो इसी लिए उस religion में है क्योंकि उनके parents या उनकी पूरी family उस religion को follow करती है तो इसी लिए इंसान जादा अगर कुछ पड़ेगा भी कुछ knowledge गें करेगा तो अपने religion के बारे में जादा knowledge गें करते हैं तो लोगों को तो पता ही निसे लेगा ना कि मतलब इमान लाने के बाद ही होई लीजिबल है जनने जाने के लिए लेकिन पताने क्या हो गया आखरत वादर दिन कोन कहा जाएगा जैसे इसमें अली मिजनस आपने एक और इस पॉइंट मेंशन किया था कि मतलब आपकी नेकियां गिनी जाएंगे आपकी नेकियां तो उस हिसाब से अगर कोई non muslim इंसान है और उसने बहुत सारी नेकियां की हैं तो उनकी नेकियों के बेस पे तो उनको जननत मिलनी जनना चाहने की बाकि अल्ला की मर्जी उस खुदा की मर्जी की वो किसको कहा भी हित्से हैं ये तो आखरत वारे दिन ही पता चलेगा और आज की स्वीडियो को हम भी ही खतम करते हैं बाब बाई